बोलो सियावर रामचंद्र की जय, बोलिए रति रमन घनश्याम की जय, बोलिए राधा रानी की जय। धर्म की जय हो, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, विश्व का कल्याण हो, गौ हत्या बंद हो, गौ हत्या बंद हो, गंगा अबंध हो, गंगा अबंध हो, भारत अखंड हो, भारत अखंड हो। हेलो नमस्कार आदाब सलाम सत श्री अकाल केम छो कसे काय केरो हाल है केना छी यहाँ सब कैसन वानी, how are you, कैसे हैं आप लोग, केमोन आचो मनक्कम खंभागनी हुकुम केमती अच्छंती की खबर नमस्तुभ्यं। देवी और सज्जनों, आज के इस वीडियो में मैं राजा मिश्रा चर्चा करने जा रहा हूं दैनिक राशिफल के बारे में कि 9, 10 और 11 दिसंबर का समय आपके लिए कैसा रहेगा, किस मामले में बढ़िया और किस मामले में खराब रहेगा, इसी विषय पर आज के इस वीडियो में चर्चा होने जा रही है। देवी और सज्जनों, बड़े ही धैर्य के साथ, बड़े ही सब्र के साथ, पेशेंस के, के साथ श्रवण करने का प्रयास करेंगे। मेष से लेकर के मीन राशि तक के वीडियो जो है ये आपको जानकारी देगी। 11 तारीख तक का, अच्छा मैं आपको पहले बता देता हूं, ये जो राशिफल है 9 तारीख से लेकर के 9 तारीख पूरा, 10 तारीख पूरा और 11 तारीख को, 11 तारीख को एक बज के बावन मिनट पीएम तक का ही है, तक का ही राशिफल है ये। क्या 9 तारीख पूरा दिन पूरा रात, 10 तारीख पूरे दिन पूरी रात और 11 तारीख को एक बज के बावन मिनट दोपहर तक ही हमारा ये राशिफल आप पर में लागू होगा। उसके बाद फिर अगली वीडियो जब आप लाऊंगा तब फिर 11 तारीख के आधे दिन के बाद से हमारा राशिफल चालू होगा। आप ये देखो, अभी तक आपने जितनी भी वीडियो 1 2 5 10 25 50 हजारों वीडियो देखी होगी राशिफल की यूट्यूब पर में, लेकिन ये टाइम डिफाइन कर देना कि ये राशिफल एक बज के बावन मिनट दोपहर तक 11 तारीख को वैलिड है, <laughs> आपने आज तक नहीं सुना होगा, कभी देखा ही नहीं होगा, क्योंकि लोगों को सिर्फ बेचना है, लोगों को सिर्फ बिकना है, सच्चाई से बहुत ज्यादा लेना देना नहीं है। लेकिन देवी और सज्जनों, यहां पर मैं सिर्फ बिकना नहीं है, सिर्फ दिखाना नहीं है, आपको सच्चाई से अवगत करवाना है। और ये जो ज्योतिष का जो हमारा कार्यक्रम चलता है ये पूर्ण रूपेण सच्चाई पर में चलता है। आइए चर्चा को आरंभ करें। सबसे पहले 9 तारीख का पंचांग जान लें। 9 तारीख को प्रतिपदा तिथि है, शुक्रवार का दिन है। चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे और शुभ समय ग्यारह बज के सत्रह मिनट एम से लेकर के बारह बजे पीएम तक का है। और दिशाशूल पश्चिम दिशा की तरफ है, यानी कि 9 तारीख को अगर संभव हो, कितने को, 9 को, तो पश्चिम दिशा की यात्रा, क्या पश्चिम दिशा की यात्रा जो है सो ना करें, वर्जित करें, आपके लिए बढ़िया रहेगा। खास करके किसी विशेष उद्देश्य से तो 9 तारीख को पश्चिम दिशा की यात्रा जो है सो ना ही करें, क्योंकि दिशा शूल है और दिशा शूल जिस दिशा में हो उस दिशा की यात्रा करना सुखद नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि उस दिशा में जाने से आपको कष्ट हो सकते हैं, कार्य सफल होने में परेशानी हो सकती है। 10 तारीख की अगर बात करें देवी और सज्जनों तो द्वितीया तिथि है, शनिवार का दिन है। चंद्रमा मिथुन राशि में और शुभ समय दस बज के अट्ठारह मिनट एम से बारह बजे पीएम तक का है, यानी कि सवा दस बज के अट्ठारह नहीं, ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट एम से बारह बजे पीएम तक का है। सवा ग्यारह से लेकर के और बारह बजे तक इस बीच में आप अगर चाहें तो कोई भी शुभ काम, बढ़िया काम जो है सो कर सकते हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। दिशाशूल जो है सो पूरब दिशा की तरफ है। 10 तारीख को जो है सो पूरब दिशा की यात्रा आपको नहीं करनी है, यात्रा नहीं करना है। बात करेंगे 11 तारीख की। देवी और सज्जनों, 11 तारीख को जो है सो तृतीया तिथि है। क्या है? तृतीया तिथि है, रविवार का दिन है। चंद्रमा मिथुन राशि में एक बज के बावन मिनट पीएम तक और शुभ समय जो है सो ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट एम से बारह बजे पीएम तक का है। देवी और सज्जनों, और दिशा शूल 11 तारीख को भी पश्चिम दिशा में ही है, यानी कि 11 तारीख को भी संभव हो तो पश्चिम दिशा की यात्रा ना करें तो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। 9 तारीख को पश्चिम दिशा की यात्रा नहीं करनी है, 10 तारीख को पूरब दिशा की नहीं और 11 तारीख को पश्चिम दिशा की नहीं। अच्छा, ये मानने वालों पर में है कि अगर मैं मानता हूं तो मानता हूं, जो लोग नहीं मानते हैं तो उनको जबरदस्ती तो किया नहीं जा सकता। ऐसा कहा जाता है कि जिस दिशा में दिशाशूल हो उस दिशा की यात्रा करने से कार्य सफल नहीं होते, कार्य में बहुत सारी बाधाएं आती हैं और यात्रा में कष्ट का योग बन जाता है। आइए देवी और सज्जनों, अब हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएं और mesh राशि से हमारी चर्चा जो है सो शुरू होगी। mesh राशि वालों के लिए 1 2 3 कुंडली के तीसरे भाव में 1 2 3 कुंडली के तीसरे भाव में यहां पर में mesh राशि वालों के लिए चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के तीसरे भाव में चंद्रमा के प्रवेश के कारण, हम्म, चंद्रमा के प्रवेश के कारण महर्षि कह रहे हैं कि mesh राशि वालों को कुछ धन प्राप्ति के विशेष योग बन रहे हैं। आपको धन की प्राप्ति हो सकती है, आपको वस्त्रादि का सुख भी प्राप्त हो सकता है, यानी कि धन की प्राप्ति भी होगी और वस्त्र का सुख भी मिलेगा। आपको बढ़िया कपड़ा mesh राशि वाले पहनने को मिलेगा। महर्षि ये भी कह रहे हैं कि आपका स्वास्थ्य भी जो है mesh राशि वाले इस समय में अगर भगवान की कृपा रही तो ठीक रहेगा। हेल्थ वाइज किसी प्रकार की इशू है तो उसमें भी राहत देखने को मिलेगी। शत्रुओं पर में इस समय में विजय प्राप्त करेंगे आप। शत्रु जो है आपसे जीत नहीं पाएगा। देवी और सज्जनों, मन आपका बड़ा प्रसन्न रहेगा, मन जो है सो खूब खुश रहेगा। प्रेमी प्रेमिका अथवा जीवन साथी के साथ जो है सो वक्त बिताने का आपको मौका mesh राशि वाले मिल सकता है। बंधुजनों से लाभ होगा, व्यक्तियों से संपर्क बढ़ेगा और भाग्य में जो है सो वृद्धि होगी। भाग्य आपका बढ़िया काम करेगा, यानी कि mesh राशि वालों के लिए समय हर मामले में बढ़िया है। वृषभ राशि वालों के लिए चंद्रमा कुंडली के दूसरे भाव में गोचर कुंडली में प्रवेश करेंगे। यहाँ पर में ये जो है सो वृषभ राशि का घर हो गया। वृषभ राशि वालों के लिए कुंडली के दूसरे भाव में चंद्रमा का प्रवेश अर्थात वृषभ राशि वालों को 9, 10 और 11 तारीख को आधा दिन जो है डेढ़ एक बज के बावन मिनट तक मानसिक असंतोष की स्थिति जो है सो उत्पन्न हो सकती है। मानसिक स्थिति आपकी बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं रहेगी। देवी और सज्जनों, महर्षि का कहना है, महर्षि का कहना है कि कुटुंब से जो है इस समय में वृषभ राशि वालों को किसी प्रकार का टेंशन तनाव सामने आ सकता है। नेत्र में किसी प्रकार की पीड़ा, कोई हेल्थ वाइज इशू आपको परेशान कर सकता है इन 3 दिनों में। अच्छा भोजन और सुख प्राप्ति में भी कुछ बाधा के योग दिखाई दे रहे हैं। देवी और सज्जनों, कार्यों में और सफलता के योग दिखाई दे रहे हैं। कार्य जो सफल होना चाहिए, कार्य जो जितना मजबूत होना चाहिए, उसमें भी कुछ परेशानी आपको हो सकती है।
पाप कर्मों के तरफ आपकी रुचि ज़्यादा बढ़ेगी और विद्या प्राप्ति अथवा अच्छे कर्म के तरफ से आपका मन जो है सो भटकने लगेगा। यानी कि वृषभ राशि वालों के लिए यह समय बहुत बढ़िया नहीं है। वृषभ के बाद अब बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए कुंडली के तीसरे भाव में, कुंडली के प्रथम भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के प्रथम भाव में चंद्रमा का प्रवेश मिथुन राशि वाले जातक को सुख प्राप्ति का संकेत दे रहा है। आपको सुख की प्राप्ति होगी, आनंद मिलेगा। हेल्थ वाइज इशू भी जो है सो कम होगी। बढ़िया भोजन की प्राप्ति, बढ़िया कपड़ा पहनने को मिलेगा। सैया सुख की प्राप्ति का मिथुन राशि वाले विशेष योग बनेगा। जीवन साथी, प्रेमी प्रेमिका के साथ वक्त बिताने का अवसर भी प्राप्त होगा और भगवान की कृपा रही तो कुछ उपहार और धन, क्या कुछ उपहार और धन प्राप्ति के भी सुअवसर जो हैं सो आपको प्राप्त होंगे मिथुन राशि वाले। यानी कि मिथुन राशि वालों के लिए भी हर मामले में समय बढ़िया है। मिथुन के बाद अब चर्चा करेंगे कर्क राशि के लिए। कर्क के लिए कुंडली के द्वादश भाव में, बारहवें भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के बारहवें भाव में चंद्रमा के प्रवेश के कारण कर्क राशि वाले जातक को शारीरिक कष्ट बढ़ सकता है। शारीरिक तौर पर में जो है सो परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। विशेष करके आंख से संबंधित और पांव से संबंधित कुछ परेशानी आपको परेशान कर सकती है। कर्क राशि वालों को चाहिए इस समय में कि धन को बचा करके चलने का प्रयास करें, मान सम्मान को बचा करके चलने का प्रयास करें, बढ़िया रहेगा। पुत्रादि का सहयोग प्राप्त करने में भी कुछ परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। मानसिक चिंताएं जो हैं सो बढ़ सकती है। मानसिक तौर पर में जो है सो कुछ विशेष परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। खर्चा थोड़ा सा अधिक होगा, उसको बचा करके चलने का प्रयास करेंगे तो कर्क राशि वाले ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस समय शरीर में ऊर्जा की ज़्यादा स्थिति रहेगी। उन्मत्त बैल की तरह व्यवहार करेंगे। प्रयास करें कि कोई अनुचित कार्य आपके हाथों से ना हो। कर्क के बाद बारी आती है सिंह राशि की। सिंह राशि वालों के लिए कुंडली के एकादश भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के एकादश भाव में चंद्रमा के प्रवेश के कारण सिंह राशि वालों को विशेष लाभ का योग बन जाएगा। जैसे मैं महर्षि कह रहे हैं कि एकादश भाव में चंद्रमा के प्रवेश से आपके आय में वृद्धि हो जाएगी, इनकम आपका इन तीन दिनों में कुछ बढ़ेगा। व्यापार में भी पर्याप्त लाभ मिलने की संभावना।
पुत्रादि का सुख, बच्चों से सुख की प्राप्ति, उत्तम भोजन समय पर प्राप्ति का योग, मित्रों से हास परिहास करने का भी मौका प्राप्त होगा। स्त्री सुख में जो है सो समय व्यतीत होगा। प्रफुल्लित मन महत्वाकांक्षा की पूर्ति की ओर अग्रसर होगा। स्त्री पक्ष से लाभ मिलेगा और तरल पदार्थों से आय की विशेष संभावना जो है सो दिखाई दे रही है। यानी कि सिंह राशि वालों के लिए ये समय हर मामले में बढ़िया है। सिंह के बाद अब बारी आती है कन्या राशि की। कन्या राशि वालों के लिए कुंडली के दसम भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के दसम भाव में चंद्रमा के प्रवेश के कारण, कुंडली के दसम भाव में चंद्रमा के प्रवेश के कारण अभिष्ट कार्यों की सिद्धि होगी। आपका कार्य जो है सो सिद्ध होगा। सभी कार्य बड़े सरलतापूर्वक आसानी से पूर्ण होंगे। स्वास्थ्य जो है आपका धीरे धीरे ही सही लेकिन बढ़िया रहेगा, अच्छा रहेगा। उत्तम भोजन के प्राप्ति का योग बन रहा है। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि दोस्तों के साथ हास परिहास का सुअवसर भी प्राप्त होगा। स्त्री के सुख का भी योग बनेगा और देवी और सज्जनों मन भी आपका बड़ा प्रफुल्लित इस समय में रहेगा और साथ ही महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति भी होगी। स्त्री पक्ष से भी लाभ मिलेगा और तरल पदार्थ का जो लोग काम करते हैं उनको भी फायदा मिलेगा। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि स्वास्थ्य भी इस समय में बढ़िया रहेगा। राज्य की ओर से धन और सम्मान के प्राप्ति का योग बनेगा। नौकरी में भी पदोन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। उच्चाधिकारी आपसे प्रसन्न होंगे और उत्तम गृह का सुख भी प्राप्त होगा। यानी कि कन्या राशि वालों के लिए भी ये समय जो है तो बड़ा सुंदर और सुखद रहने वाला है। आइए अब तुला राशि के बारे में चर्चा करते हैं कि तुला राशि वालों के लिए ये समय जो है सो कैसा रहेगा। देवी और सज्जनों, तुला राशि वालों के लिए कुंडली के नवम भाव में चंद्रमा का प्रवेश रहेगा। कुंडली के नवम भाव में चंद्रमा का प्रवेश, महर्षि कह रहे हैं कि इस समय में तुला राशि वाले जातक को 9, 10 और 11 तारीख को एक बज के बावन मिनट दोपहर तक कुछ जो है सो मालिक के तरफ से, सरकार के तरफ से, जहां पर काम करते हैं वहां के सीनियर अधिकारी के तरफ से कुछ परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। देवी और सज्जनों, व्यवसाय बिजनेस में भी कुछ नुकसान, कुछ हानि उठाना पड़ सकता है। बच्चों से मतभेद की स्थिति जो है आपकी उत्पन्न हो सकती है। बच्चा जो है आपका वो आपकी बातें इस समय में हो सकता है कि ना सुने। देवी और सज्जनों, इस समय में अपने स्वास्थ्य का तुला राशि वाले विशेष ध्यान अगर रखते हैं तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। पेट से संबंधित किसी प्रकार की शिकायत, किसी प्रकार की परेशानी जो है आपके सामने में आ सकती है। और भाग्य भरोसे इस समय में ये ना समझें कि काम हो जाएगा, भाग्य भरोसे काम होना आपका मुश्किल लग रहा है। शत्रु परेशान करेगा, शत्रु जो है, दुश्मन जो है आपका, वो परेशान करने का प्रयास कर सकता है। और आपको ये प्रयास रखना है कि ऐसे लोगों से ना उलझें जो आपके लिए रास्ते में कांटे की तरह सामने आ सकते हैं। तुला के बाद अब बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों के लिए चंद्रमा कुंडली के अष्टम भाव में प्रवेश करेंगे। कुंडली के अष्टम भाव में चंद्रमा का प्रवेश देवी और सज्जनों अच्छा नहीं माना जाता। महर्षि का कहना है कि वृश्चिक राशि वाले जातक को 9, 10 और 11 तारीख को दोपहर एक बज के बावन मिनट तक कार्य में बहुत प्रकार की बाधाएं आ सकती हैं। बाधाएं आपको परेशान कर सकती है। पेट से संबंधित परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, अपच परेशान कर सकता है, श्वास से संबंधित समस्याएं आपको परेशान कर सकती है, खांसी, सर्दी, छाती से संबंधित परेशानी कुछ आपके सामने में आ सकती है। देवी और सज्जनों, झगड़ा और विवाद से बच करके चलने का प्रयास करें इस समय में वृश्चिक राशि वाले। मानसिक कलेश कुछ आपको परेशान कर सकता है। नियत समय पर अच्छा भोजन, नियत समय पर अच्छा भोजन प्राप्त करने में भी कुछ परेशानी आएगी। अचानक से किसी प्रकार का कोई कष्ट आपको घेर सकता है और धन की भी हानि का योग आपके लिए बन रहा है, इसलिए सावधानी के साथ चलेंगे तो बढ़िया रहेगा। वृश्चिक के बाद अब बारी आती है धनु राशि की। धनु राशि वालों के लिए कुंडली के सप्तम भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के सप्तम भाव में चंद्रमा के प्रवेश के कारण देवी और सज्जनों, आपके लिए महर्षि का कहना है कि धन के विशेष लाभ का योग बनेगा। धन के विशेष लाभ का आपके लिए योग धनु राशि वाले इस समय 9, 10 और 11 तारीख को दोपहर एक बज के बावन मिनट से पहले पहले तक बनने के योग हैं। देवी और सज्जनों, इस समय में आपको पर्याप्त काम सुख, सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन मिलने की भी संभावना दिखाई दे रही है। छोटी-छोटी लाभदायक यात्राएं भी करनी पड़ सकती है, छोटी-छोटी लाभदायक यात्राएं।
वाणिज्य तथा व्यवसाय में भी कुछ विशेष लाभ प्राप्ति का आपके लिए योग बन रहा है। महर्षि कह रहे हैं कि इस समय में आपको उत्तम भोजन की प्राप्ति होगी, बढ़िया खाना मिलेगा, क्षीर आदि पेय पदार्थ के साथ साथ शयन सुख की प्राप्ति का भी विशेष योग आपके लिए बन रहा है। देवी और सज्जनों, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा इस समय में, वाहन और ख्याति की प्राप्ति का भी विशेष योग बन रहा है। हर मामले में धनु राशि वालों के लिए ये समय जो है सो अच्छा साबित होने जा रहा है। धनु के बाद अब बारी आती है मकर राशि की। मकर राशि वालों के लिए कुंडली के छठे भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के छठे भाव में चंद्रमा के प्रवेश के कारण मकर राशि वाले जातक को अचानक से कुछ धन के लाभ का योग बनेगा। आपका स्वास्थ्य भी इस समय में बढ़िया कहा जा सकता है। हेल्थ वाइज किसी प्रकार की इशू परेशानी अगर चल रही थी तो उसमें भी आपको जो है सो राहत देखने को मिलेगा, वहां से भी जो है सो आपको फायदा देखने को मिलेगा। देवी और सज्जनों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस समय में महर्षि का कहना है कि आपको यश और आनंद के प्राप्ति का भी योग बन रहा है। आपको यश की प्राप्ति होगी, आपको आनंद की प्राप्ति होगी। देवी और सज्जनों, कुंडली के छठे भाव में, कुंडली के छठे भाव में चंद्रमा के बैठने के कारण महिलाओं से आपका संपर्क बढ़ेगा, महिलाओं से आपका संपर्क बढ़ेगा तथा अपने घर में भी सुख के प्राप्ति का योग बनेगा। देवी और सज्जनों, शत्रुओं की पराजय निश्चित तौर पर में होगी। दुश्मन इस समय में आपके सामने में टिक नहीं पाएगा, रोग का नाश होगा और खर्च थोड़ा सा अधिक होंगे। पैसे खर्च पर में थोड़ा सा अगर आप कंट्रोल कर लेते हैं तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। कुंभ के बाद राशि की आ, मकर के बाद बारी आती है कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों के लिए कुंडली के पंचम भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के पंचम भाव में चंद्रमा का प्रवेश ये दर्शाता है कि कुंभ राशि वालों को यात्रा नहीं करनी चाहिए। 9, 10 और 11 तारीख को यात्रा से आपको बच करके रहने का प्रयास करना है कुंभ राशि वाले। देवी और सज्जनों, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि कुंभ राशि वालों के लिए यात्रा करना थोड़ा सा कष्टकारी हो सकता है। दुर्घटना होने की भी प्रबल संभावना दिखाई दे रही है। कार्य जो है आपका इतना आसानी से इस समय में सफल नहीं होगा। देवी और सज्जनों, मन में कुछ अशांति का भय आपके सामने में दिखाई दे रहा है, कुछ अशांति रहेगी। धन के भी कुछ हानि के योग बन रहे हैं। जल तथा स्त्री जाति से विशेष भय का योग है। जल अर्थात नदी, नाला, तालाब, कुआं, पोखर, ये सब। और स्त्री वर्ग के लोग पुरुष जाति से इस समय में 9, 10, 11 तारीख को कुंभ राशि वाले सतर्क रहेंगे तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। देवी और सज्जनों, काम वासना पर में कंट्रोल करने की आवश्यकता पड़ेगी इस समय में, और इस समय में आप किसी को उचित सलाह जो है सो नहीं दे पाएंगे, उस पर में भी आपको विशेष ध्यान रखना है। कुंभ के बाद राशि चक्र के अंतिम राशि जिसका नाम ही है मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए देवी और सज्जनों, कुंडली के चौथे भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के चौथे भाव में चंद्रमा का प्रवेश ये दर्शाता है कि आपको स्वजनों से विवाद का योग बन रहा है, अपने ही लोगों के साथ बिना मतलब का किसी कारणवश मीन राशि वाले आपको विवाद की स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। मन जो है, चित्त जो है सो चंचल रहेगा, मन जो है सो चंचल रहेंगे। छाती में विकार की कुछ संभावनाएं दिखाई दे रही हैं, कुछ विकार, कुछ परेशानी जो है सो आपके सामने में आ सकती है। भोजन अगर सही समय पर नहीं भी मिले तो बहुत ज़्यादा घबराए नहीं, परेशान ना हो। नींद में भी कुछ बाधाएं आ सकती है, नींद में कुछ परेशानी का आपको सामना करना पड़ सकता है। देवी और सज्जनों, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जल और स्त्री दोनों से खतरा का इस समय में विशेष योग आपके लिए दिखाई दे रहा है। महर्षि तो ये भी कह रहे हैं कि समाज में ऐसे जगहों पर जाने से इस समय में आपको बचना चाहिए जहां पर में डर है कि आपका अपमान हो सकता है, वहां पर में जाने से बचें। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि धन को बचा करके चलने का प्रयास करें, जमीनी विवाद में इस समय में नहीं पड़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। देवी और सज्जनों, उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये वीडियो निश्चित तौर पे पसंद आया होगा, समझ में आए होंगे। अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। बोलिए राधे राधे।